हेज़ गईज़ वलकम तो रील में डायरी और इस वीडियो में लेकर हैं आपके लीए रिवेंज यू इस का रिव्यू सु पूरा देखना वीडियो को लेट्स घिए कि अ तो गाईस सीदह चलते हैं अब आउट फोन में तो बाउट फोन में चलते हैं हम देखते हैं इसमें हमको क्या चीजे देखने को मिलती हैं तो अबाउट फोन में हम आ गये हैं यहाँ पर हमें मिल जाता है एंड़ुड वर्जन जो है टैन और यह रिवेंज जो है 3.2 एक मिल जाता है तो इसमें कस्टमाइजेशन तो ज्यादा नहीं दे रखी है वैसे अब देख सकते हैं थोड़ा आपको यहां से थोड़ा जैसा लगेगा यह फोन थोड़ा इसमें मिवाई जैसा लुक देखने को मिलता है आपको ग्रेडियंट फिनिश के साथ ही मिल जाता है आप इसके कलर ग्रेडियंट जो है बदल सकते हैं तो सेटिंग्स में आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है तो डिफरेंट मिलता है रोम्स में और यहां पर आप यह आपको डिफॉल्ल जो है यह मिलता है इसमें इसका एक इशू बताऊंगा यह मुझे इशू फेस करना प तो यह अच्छे से वर्क कर रही है मैं आपको इपर फिर से दिखा देता हूं तो डिजिटल वेल्पिंग जो है अच्छे से वर्क कर रही है और विंगर पुल करते हैं तो फिंगर पिन्ट भी बहुत अच्छे से रिस्बॉंस कर रहा यहां पर तो फिंगर प्रिंट में जो है कोई भी इशू यहां पर देखने नहीं मिलता है तो यह इस्व मैं बताूँ आपको जैसे आप देखिए अब आपका फुन जो के आप इसक काफी मैंने इशू देखने को मिला है और यहां पर style and wallpapers में आपको दिखा देता हूं एक बार जिसे आप custom use करते हैं जिसे यह मैंने डख लिया मैं जैसे रख रहा हूं तो मैंने color जो कुछ भी रे ले लेते हैं इस पर से मैंने यह ले लिया next कर देते हैं इसको तो जो है कभ apply हो चुका है देख सकते हैं apply हो गया तो settings में जा रहा हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर बाकी के colors नहीं आ रहे है एक तर डिजिटल वैल्विंगा गूगल का जो है आईकन दिख रहा है color के साथ बाकी के नहीं दिख रहे हैं लेकिन आप इसको tap करेंगे तो आपको हलका दिखेगा तो यह एक issue है जो किसी को मैंने पूछा था तो उसको नहीं face कर रहा था इस बंदे में नहीं किया face इस issue को तो यह मेरे को दिख रहा है तो वैज और यहां पर मैं blur की बात करते हैं यहां पर ब्लर हो रहा है background में यहां पर मिल जाते हैं आपको कुछ टाइल्स यहां पर screen recording option नहीं मिलता है आपको और network connectivity की बात करते हैं तो सभी कुछ working है Bluetooth hot spot यहां पर सभी working हैं यहां पर मिल जाता है आपको dark theme यहां पर dark theme भी अच्छे से work कर रहा है कोई issue नहीं है location GPS सब अच्छे से work कर रहा है और यह issues पता नहीं क्या सीने कैसे मुझे तो face करना पड़ रहा है पर बाकी सब जो है guys अच्छे से work कर रहा है तो guys बात करते हैं पर calling की जो है calling वे अच्छे से work कर रही है और इस रोम का जो है link में डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और installation का भी link में डिस्क्रिप्शन में दे रखा है अब वहां से इसको download करो और install करो और सभी का link description वीडियो installation का भी link description में अब हम आगये डिस्प्ले में तो डिस्प्ले का option में adaptive brightness की बात करते हैं तो adaptive brightness जो अच्छे से work कर रही है कोई भी इश्व नीए है आप live display एक बार देख लेते हैं फिर से तो live display भी अच्छे से work कर रही है कोई भी issue नहीं है color calibration तो यह भी guys अच्छे से work कर रहा है color boost saturate आप अपने मर्जी से कर सकते हैं screen rotate यहाँ पर status bar item तो यहाँ पर आइकन जो है add कर सकते हैं फिर disable उनको कर सकते हैं अपनी मर्जी से flap screen यह सब working है traffic indicator भी working है कोई भी issue नहीं है उनमे ambient display की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है edge lighting का feature तो यह भी guys अच्छे से work कर रहा है कोई भी issue आपको देखने को नहीं मिलता है तो edge lighting भी अच्छे से work कर रही है आप अपने color जो है change कर सकते हैं आपको ambient में यहाँ पर new notification की display enable कर रखनी है बस यहाँ पर अपने font ज location on नहीं है working ही होगा तो यहाँ पर tap to wake up तो double tap to wake up एक बार चेक कर लेते हैं तो यह देखिए wake up जो है work कर रहा है आपने अब यह issue भी देखा को lock screen वाला यहाँ पर थोड़ी display cut देखने को मिलती है यह नहीं यह शुरुआत से android 10 में मैंने day face किया यह problem और guys बात करते हैं battery की तो battery काफी अच्छे चार्ज हो रही है पर अपको सबी को पता है अब वुक support हमें देखने को मिल जाता है fast charging का देखे मैं इसको morning से use कर रहा हूं सुबा साथ बज़े से मैं इसको use कर रहा हूं तो काफी अच्छे से चल रही है इसकी battery मैंने PUBG तो खेर नहीं खेला है छोटा network की issue है यहाँ पर तो भी मैं कहीं चहां पर हूं तो बस YouTube चला है घंटा 12% 8 ball pool खेला है मैंने तो यह Gcam की बात करते हैं यह मैंने Gcam है यह आपको म यहाँ पर आप configuration file जरूर add कर लीजेगा यह देखें आप double tap से यह Gcam काफी अच्छा है यह stable है मैं इसे recommended कर रहा हूं आपको आप यही use करें आपको गैप्स जो मिल जाते हैं नेनो आपको नेनो रिकमेंडेड है तो वाइस बस यही था अच्छी वीडियो में और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते अगले वीडियो में थेंक्यू